काक बुसंडी जी जो एक मात्र टाइम ट्रेवल वाले व्यक्ति सनातन धरम के सबसे लंबे जीवित रहने वालों में से एक जिसने रामयन कितनी बार देखी भ्रमान कितने देखे रामजी के उधर में जाके उसने बहुत ज़्यादे बड़ा कल यूगसत यूगसाब कितनी बार देखे वो काक यानि कोवे के रूप में कैसे आए आज हम वो गता बदाते हैं तो जब काक बुजंडी जे अयोध्या में में एक व्यक्ति के रूप में मनुश्य के रूप में रहते थे महाँ पर बहुत दिन रहने के बाद भी लेकिन उनोंने जो है स्री राम प्रभू राम की महीमा उनोंने कभी नी सुनी नी पाई वो हमेसा कपट पूरवक सेवा करते थे अपने सुार्थ के लिए महां पर सिवा करते थे लेकिन यह नहीं गाते थे अब महाँ पर जब काल पड़ा तो सभी तो महां पर है लेकिन में यहां से छोड काया और मैं उझ्यैन में चले और वहां पर उज्जैन में जाकर बोले की नगरी में, बोले के गुण मेंने गाने शुरू करती है और वहां पर एक गुरू जी थे, गुरू जी का आच्रन बहुत बढ़िया था, वह मुझे हर तरह के से अपने बेटा समझते, सिक्सा देते, बहुत बढ़िया कारिया करते ह समझते हैं, और शिक्सा भी एक पुत्र के भांती देते हैं, शिव जी की सेवा का फल यही है कि स्री राम जी के चड़नों में प्रगाड भक्ती हो, उन्होंने कितनी बार बताया, लेकिन मैंने कभी स्री राम की भक्ती नहीं की, और मैं हमेशा शिव जी का ही जब करता रहत था, जो मेरे गुरू जी ते एक बार क्या हुआ कि मैं भक्ती कर रहा था, मैं जब कर रहा था, ध्यान लगा रखा था मैंने, और वहां पर मेरे गुरू जी आ गई, जब गुरू जी आए, तो मैंने उनको ना तो उटकर नमस्कार किया, ना प्रणाम किया, ना उनकी कुछ जो करें तो वहीं पर और गुरु जी इतने अच्छे थे कि बहुत में उन्हें कभी गुस्सा नहीं किया कभी क्रोध नहीं आया उनको और गुरु जी हमेशा समझाते रहे दें कि हे तात हे पुत्र हे सिष्ष शिव जी और भ्रह्मा जी भी स्री राम जी को भजते हैं चौण गान करते हैं उनको हमेशा भजते रहते हैं और गुरु जी के लागबार समझाने पर भी मुझे कभी समझ नहीं आया और मैं सिव की महीमा गाता रहा और राम जी को मैंने कभी जो है नहीं सुईकार किया और बहुत तरह के से काम करते करते ऐसा हुआ कि एक समय एक दिन मंदिर के अंदर बैठा और मैं महाँ पर सिव जी के उसमें ध्यान लगा रखा मैंने और सिव नाम जप रहा था उसी समय महाँ पर गुरू जी आ गई, अब गुरू जी को देखके मुझे इतना अभिमान था कि मुझे बहुत सारी सिध्या भी मिलने लगी थी, तो गुरू जब आये तो मैंने उनको ना दो परणाम किया ना उनका सतकार किया, अब गुरू जी इतने दयालू थे, गुरू इतने क्रोध वस उन्होंने अपने, गुरू जी ने इतना क्रोध अपने वस में कर रखा था कि उन्हें कुछा नहीं आया, और वहां पर अराम से आके बैट गे, लेकिन उसी समय एक भविश्यवानी हुई, और भविश्यवानी किसने करी, कौन था ये तो पता नहीं, लेक खविमानी, तेरे गुरू को क्रोध नहीं है, इसलिए तू अत्यांत कुटिल हो चुका है, तेरा चित कपट से भड़ चुका है, पूर्ण यतार्त ज्यान तुझे है नहीं, तो भी है मूर्ग तुझे को मैं साप देता हूं, नीती का विरोध मुझे बिलकुल भी अच्छ तू नहीं लगता, तू ने अपने गुरू जी की जो अधर सत्कार नहीं किया है, मैं उसके लिए तुझे साप देता हूं, पूर्ण साप में क्या बोलते हैं, साप में बोलते हैं, जेसट गुर्षन इर्षकन नहीं, रोरव नरक कोट जुग परहीं, त्रिजग जोन पून योनियों से, भहुत असंख्यो योनियों से, योनियों के सरीर धारन करता है, और दस हजार जन्मों तक दुख में पड़ा रहता है, तो इस तरीके से, जब सिवजी ने उनको साप दिया, और साप में और क्या कहा, कि अरे पापी, तू गुरू के आने पर हिडा भी नहीं, इसलिए तू अजगर की भांती बैठा है, और अजगर, तुझे साप, जो सबसे सरी सर्फ जो हता है, वो सबसे गंदी योनि होती है, जो रहेंगने वाले कीड़े होते हैं, वो सबसे गंदी योनि होती है, तू सर्फ हो जा, और अरे अधम से भी अधम, इस अधोगरिती सर पिकी नीची नीची योनी को पाकर किसी बड़े भारी पेड़ के खोकले में जा कर रहे है। महीं पर तु रहेगा जब मुझे स्राप मिला तो मैं उस साप को सुनके बहुत ही घबरा गया और मेरे गुरू जी भी हाहाकार करने लगे के मुझे कांपता हुआ देखकर उनके हिर्दे में बहुत बड़ा संताप होने लगा वे भी दुखी हो गए और प्रेम सही दंडवत क के वे ब्रहमान श्री शिव जी के सामने हाँ जोड़कर मेरे लिए गद-गद वानी से उन्ने शिव जी से च्यमा मांगी और मोक्ष रूप विभू व्यापक ब्रह्मा और वेद स्वय रूप इसांत तिसा के इस्वर्तत सबके स्वामी स्री सिवजी मैं आपको नमस्कार करता हूँ निजश्वय रूप में इस्तित गुणों से रही भेद रही तिच्छा रही चेतन आकास रूप एवं आकास को ही वस्त्र रूप में धारण करने वाले दिगंबर आपको मैं भजता हूँ और आप नहीं मेरे सिश्चे को ऐसा साप दे दिया है नियाकार औंकार के मूल तृत्य वानी ग्यान और हिंद्रियों से परे कैलास पती विक्राल बहाकाल के भी काल पिरपालू गुणों के धाम संसार से परे आप परमेश्वर को मैं नमस्कार करता हूँ जो हिमाचल के समान गोर गोरवन ददा गंबीर हैं जिनके सरीर में फिर मैंने सिवजी को अनेक तरह से उनको परसंद करने के लिए बोला कलाव से परे कल्यान रूप कल्प के अंत करने वाले सज्जनों को सदान देने वाले कामदेव के सत्रू परसं हो ये जब तक पारवती के पती आपके चर्ण कमलों को मनुष्ये नहीं भजते हैं तब तक उन्हें गती नहीं मिलती हैं परभू परसं हो ये जो समझ जीवों के अंदर हिर्दे में निमाज करते हैं परभू परसं हो ये और ऐसा कहकर बार बार विंती करने लगे और ऐसा कहकर मैंने बार बार उनकी विंती की और विंती करके फिर मैंने कहा कि मैं बुढ़ा पाता था जर्म म्रत्यु के दुषय दुख से जलते हुए मुझ की मेरी रक्सा करो मैं बहुत ही गरीब हूँ और मैं हमेशा आपको भजता हूँ हे भगवान रुद्र की इस्तूती का यह अश्टक मैं हमेशा आपको जो है यह अश्टक हमेशा भजता रहता हूँ हे प्रभू परसन होई अब सर्वग सुनी बिनती सर्वग सिव देखी विप्रनुरागू पुनी मंदिर नबबानी भई दिजबर वर मागू सर्वग सिव जी ने विंती सुनी और ब्रह्मन का प्रेम देखा तो मंदिर में आकास वरनी हुई कि हे द्विज स्रेष्ट वर मांगो ब्रह्मन ने जब ब्रह्मन ने कहा कि हे प्रभू यदि आप मुझ पर परसन है तो हे नात यदि इस दिन पर आपका इसने हैं तो पहले चर्णों की भक्ति देकर फिर दूसरा वर दीजिए हे परभू यह अज्ञानी बहुत ही जादे अज्ञानी है वजो का नियंतर में अज्ञान के वजो कर मैं सब कुछ भूल गयता है किर्पा के समुंद्र भगवान उस पर क्रोध नहीं करते मैंने बहुत बार बार उन से इस्तुती की और फिर मैंने हे गिर्पा निदान अब वही कीजिए जिससे इसका परम कल्यान हो बोलो स्यावर राम चंदर की जै बोलो हर हर महादेव की जै इससे अगला भाग अगली वीडियो में लेकर आएंगे तब तक के लिए बोलो स्यावर राम चंदर की जै